श्री गणेशाय नमः। Chandra grahan सिर्फ और सिर्फ वैज्ञानिक दृष्टि से ही नहीं बल्कि धार्मिक दृष्टि से भी बेहद महत्वपूर्ण घटना है। साल का अंतिम Chandra grahan sharad purnima के दिन लगने जा रहा है। sharad purnima के दिन चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से परिपूर्ण रहता है। ऐसे में इस दिन ग्रहण लगना बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। इस साल का अंतिम Chandra grahan मेष राशि में लगने जा रहा है। ग्रहण का असर सभी राशियों पर दिखाई देने वाला है। Chandra grahan सूतक काल का समय। Chandra grahan 28 अक्टूबर 2023 शनिवार देर रात एक बजकर पाँच मिनट से लेकर दो बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा, यानी यह ग्रहण एक घंटा 18 मिनट का रहेगा। इस Chandra grahan का सूतक काल भारत में मान्य होगा। Chandra grahan का समय। Chandra grahan का सूतक काल ग्रहण के 9 घंटे पूर्व से शुरू हो जाता है। आधा भारतीय समय अनुसार Chandra grahan का सूतक शाम में चार बजकर पाँच मिनट पर आरंभ हो जाएगा। इस ग्रहण में चंद्रबिंब दक्षिण की तरफ से ग्रस्त होगा। देश और दुनिया में कहां-कहां दिखाई देगा ग्रहण? Chandra grahan भारत, ऑस्ट्रेलिया, संपूर्ण एशिया, यूरोप, अफ्रीका, दक्षिणी पूर्वी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, कनाडा, ब्राजील, अटलांटिक महासागर में यह ग्रहण दिखाई देगा। भारत में यह ग्रहण शुरुआत से अंत तक दिखाई देगा। सूतक काल में न करें ये काम। Chandra grahan का सूतक शाम में चार बजकर पाँच मिनट पर प्रारंभ हो जाएगा। इस दौरान आपको किसी प्रकार का मांगलिक कार्य, स्नान, हवन और भगवान की मूर्ति का स्पर्श नहीं करना चाहिए। इस समय आप अपने गुरु मंत्र, भगवान नाम जप, श्री हनुमान चालीसा कर सकते हैं। Chandra grahan सूतक काल के दौरान भोजन बनाना व भोजन करना भी उचित नहीं है। हालांकि सूतक काल में गर्भवती स्त्री, बच्चे, वृद्ध जन भोजन कर सकते हैं। ऐसा करने से उन्हें दोष नहीं लगेगा। ध्यान रखें कि सूतक काल आरंभ होने से पहले खाने पीने की चीजों में तुलसी के पत्ते डाल दें। इसके अलावा आप इसमें कुश भी डाल सकते हैं। Chandra grahan पुण्य काल। Chandra grahan से मुक्त होने के बाद स्नान, दान, पुण्य, पूजा, उपासना इत्यादि का विशेष महत्व है। आधा 29 अक्टूबर सुबह स्नान के बाद भगवान की पूजा, उपासना, दान, पुण्य करें। ऐसा करने से Chandra grahan के अशुभ प्रभाव कम होते हैं। जय सियाराम।